हरे कृष्णा, आज की कहानी में आपका स्वागत है। सूरदास जी का जन्म 1478 में दिल्ली के पास सीही गाँव में हुआ। वह जन्म से अंधे थे। इसी कारण बोझ समझ उनको घर से निकाल दिया था। माता पिता भाइयों से आज्ञा लिए बिना ही वो ब्रज की ओर चल पड़े। मथुरा में अकेले बड़े हुए। एक दिन उन्होंने एक टोली को कृष्ण भजन गाते सुना। सूरदास जी मगन हो गए और उस टोली के साथ चलने की इच्छा की, परंतु टोली एक अंधे की ज़िम्मेदारी नहीं उठा सकी तो उनको छोड़कर निकल गई। सूरदास जी एक पेड़ के नीचे भजन करते थे और भगवान कृष्ण की प्रतीक्षा करते रहे। प्रतिदिन वो कृष्ण के लिए गाते बजाते। इतिहास गवाह है कि बादशाह अकबर सूरदास जी के संगीत को पसंद करते थे और अकबर सुनने जाते थे। कृष्ण की प्रतीक्षा करते करते 1573 में सूरदास जी ने अपना शरीर छोड़ा। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।